नमस्कार, मैं हूं नेहा और आप देख रहे हैं News4Nation। आज बात JDU के अंदर सियासी चाल की। नीतीश कुमार ने भले ही प्रशांत किशोर को नंबर दो की पोजीशन पर लॉन्च कर दिया है, लेकिन पहले से ही JDU में चल रहे नंबर दो के पोजीशन पर RCP सिंह के साथ उनका कोल्ड वॉर जारी है। दोनों नेताओं के बीच नंबर दो की पोजीशन को लेकर, नंबर दो की कुर्सी को लेकर रस्साकसी चल रही है। आपको बता दें कि JDU में PK की एंट्री से पहले RCP सिंह ही JDU में नीतीश कुमार के बाद सबसे कद्दावर नेता माने जाते थे, लेकिन प्रशांत किशोर के आते ही नीतीश कुमार ने भी RCP सिंह को दरकिनार कर दिया। PK JDU के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना दिए गए और उनका दरबार कुछ इस अंदाज में सजने लगा जैसे कभी RCP सिंह लगाया करते थे। प्रशांत किशोर के आने के बाद से RCP सिंह कमजोर हुए, ऐसा राजनीतिक जानकार मानते हैं, लेकिन आज भी RCP PK से खिन मजबूत नजर आते हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं JDU के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की। नीतीश सरकार के फैसले से लेकर JDU के सांगठनिक निर्णय तक में अहम भूमिका निभा रहे प्रशांत किशोर को सोशल मीडिया के मास्टर माना जाता रहा है, लेकिन PK की स्थिति पार्टी के अंदर ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पतली है। JDU के सोशल मीडिया अकाउंट पर PK नदारद दिखाई दे रहे। यूं तो TEEM PK की तरफ से सोशल मीडिया पर प्रमोशन कैंपेन जमकर चलाया जा रहा है, लेकिन JDU मीडिया सेल समेत पार्टी के अन्य सोशल मीडिया अकाउंट पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बाद आज भी RCP सिंह की सबसे ज्यादा मौजूदगी देखने को मिल रही है। प्रशांत किशोर के इक्का दुक्का पोस्ट को ही JDU सोशल मीडिया के पेज पर जगह मिली है। शायद ऐसा इसलिए भी है कि प्रशांत किशोर की गैर मौजूदगी में JDU को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सक्रिय रखने का जिम्मा RCP सिंह के टीम के सदस्यों ने ही उठाया था। ऐसे में प्रशांत किशोर को तरजीह नहीं मिलना इस बात का साफ संदेश है कि JDU के अंदर नंबर दो की पोजीशन को लेकर रस्साकसी खुलकर सामने आ रही है। खबरों में अपडेट रहने के लिए देखते रहिए News4Nation।